Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 7 जनवरी 2024 और 7 जनवरी 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जामों में आप Current Affairs में बहुत अच्छा सा रिस्पॉन्स दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में यूपी के पहले फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का उद्घाटन कहां पर किया गया है? Where was the first floating restaurant inaugurated in UP recently? First option है प्रयागराज में, सेकेंड ऑप्शन है नासिक में, थर्ड ऑप्शन है आगरा में या फोर्थ ऑप्शन है वाराणसी में। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, हाल ही में यूपी के पहले फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का उद्घाटन कहां पर किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए प्रयागराज में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। योगी आदित्यनाथ ने प्रयागराज में यूपी के पहले फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का उद्घाटन किया। ये फ्लोटिंग वातानुकूलित रेस्तरां यूपीएसटीडीसी द्वारा प्रबंधित है। ये रेस्तरां सुरम्य यमुना नदी पर आगंतुकों के लिए भोजन के अनुभव को पुनः परिभाषित करेगा। इसकी क्षमता एक बार में 40 आगंतुक है और यूपीएसटीडीसी का फुल फॉर्म है Uttar Pradesh state tourism development corporation limited. इसकी स्थापना 1974 में हुई थी और इसका मुख्यालय लखनऊ में है। इसके अध्यक्ष प्रखर मिश्रा है। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन सकते थे वह सारे इस क्वेश्चन में नोट डाउन है, तो आप लोग इन सारे पॉइंटों को अपनी कॉपी में भी नोट डाउन कर लीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने अयोध्या के कितनी अमृत भारत और वंदे भारत ट्रेनों का उद्घाटन किया है? How many Amrit Bharat and Vande Bharat trains did PM Narendra Modi inaugurated in Ayodhya recently? First option है 2 अमृत भारत 6 वंदे भारत, सेकेंड ऑप्शन है 1 अमृत भारत 5 वंदे भारत, थर्ड ऑप्शन है 2 अमृत भारत 8 वंदे भारत, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं।
बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, दो अमृत भारत, छह वंदे भारत। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। पीएम मोदी ने अयोध्या में दो नई अमृत भारत, छह वंदे भारत ट्रेनों का उद्घाटन किया और यह कहाँ से किया है? अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन पे किया है। 22 जनवरी 2024 को भव्य राम मंदिर का उद्घाटन और अभिषेक किया जाना है। अमृत भारत एक्सप्रेस एलएचबी पशु पुल तकनीकी की विशिष्ट विशेषता के साथ सुपरफास्ट यात्री ट्रेनों की एक नई श्रेणी पेश करती है। दो अमृत भारत ट्रेनें हैं, एक अयोध्या अमृत भारत एक्सप्रेस के माध्यम से दरभंगा से दिल्ली के आनंद विहार टर्मिनल तक चलेगी और दूसरी मालदा टाउन से बेंगलुरु अमृत भारत एक्सप्रेस। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में कहाँ पर पानी की अहमियत समझाने के लिए दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय खोला गया है? Where was the world first water university opened recently to explain the importance of water? First option है मुंबई, सेकेंड ऑप्शन है न्यू दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है हमीरपुर या फोर्थ ऑप्शन है बेंगलोर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, हाल ही में कहां पर पानी की अहमियत समझाने के लिए दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय खोला गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, हमीरपुर में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय वाटर यूनिवर्सिटी खोला गया है। 500 गांवों तक जखुनी मॉडल को पहुंचाने की तैयारी है। जल्द ही इसमें देश दुनिया के लोग जल संरक्षण का पाठ पढ़ने आएंगे। ये यूनिवर्सिटी बुंदेलखंड क्षेत्र में 25 एकड़ में बनेगी। इस जल विश्वविद्यालय की पहल हमीरपुर जिले के रहने वाले और स्वीडन में पर्यावरण वैज्ञानिक प्रोफेसर रविकांत पाठक के अलावा पद्मश्री से सम्मानित जल योद्धा उमाशंकर पांडे ने की है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में राजस्थान की किस योजना का केंद्रीय आयुष्मान भारत कार्यक्रम के साथ विलय किया गया है? Which scheme of Rajasthan was recently merged with the central Ayushman Bharat programme? First option है अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना, सेकेंड ऑप्शन है सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना, थर्ड ऑप्शन है चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना या फोर्थ ऑप्शन है कामधेनु पशु बीमा योजना। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। राजस्थान चिरंजीवी योजना को आयुष्मान भारत योजना के साथ विलय किया जाएगा। राजस्थान में नवनिर्वाचित भाजपा सरकार ने ये घोषणा की है और इसका उद्देश्य आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना नामक एक एकीकृत पहल बनाना है। एकीकृत योजना चिरंजीवी के मौजूदा लाभों को बनाए रखेगी, जो निजी और सरकारी दोनों अस्पतालों पर लागू 25 लाख रुपए का पर्याप्त बीमा कवर प्रदान करेगी। चिरंजीवी योजना कांग्रेस पार्टी के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा शुरू की गई थी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में I S C C plus प्रमाणन प्राप्त करने वाली भारत की पहली कंपनी कौन सी बनी है? Which company recently become the first company in India to receive I S C C plus certification? First option है H D F C bank, second option है रिलायंस इंडस्ट्रीज, थर्ड ऑप्शन है टी सी एस या फोर्थ ऑप्शन है क्रॉम्पटन। बताइएगा दोस्तों हाल ही में I S C C plus प्रमाणन प्राप्त करने वाली भारत की पहली कंपनी कौन सी बनी है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number B Reliance industry बनी है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। रिलायंस इंडस्ट्री आईएससीसी प्लस प्रमाणन प्राप्त करने वाली भारत की पहली कंपनी बनी है। आईएससीसी प्लस प्रमाणन गुजरात में आरआईएल की जामनगर रिफाइनरी पर लागू होता है। जामनगर रिफाइनरी प्रति माह 600 टन तक पायरोलिसिस तेल का उत्पादन कर सकती है। रिलायंस इंडस्ट्री भारत में सबसे बड़ा एकीकृत पेट्रोकेमिकल उत्पाद है। हाल ही में गुजरात को भारत की पेट्रो राजधानी का दर्जा दिया गया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, जनवरी 2024 में कौन सी भारतीय इलेक्ट्रिक कंपनी पीएलआई मंजूरी पाने वाली कंपनी बनी है? Which Indian electric company become the company to get PLI approval in January 2024? First option है ओला इलेक्ट्रिक, सेकेंड ऑप्शन है टाटा मोटर्स, थर्ड ऑप्शन है महिंद्रा इलेक्ट्रिक या फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। बताइएगा फ्रेंड्स, जनवरी 2024 में कौन सी भारतीय इलेक्ट्रिक कंपनी पीएलआई मंजूरी पाने वाली कंपनी बनी है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number A, Ola electric बनी है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। ओला इलेक्ट्रिक पीएलआई मंजूरी पाने वाली पहली ईवी कंपनी बनी। ओला इलेक्ट्रिक पहली भारतीय इलेक्ट्रिक स्कूटर कंपनी बन गई है जो सरकार की प्रोडक्ट लिंक्ड इनएक्टिविटीज पीएलआई योजना के लिए पात्र है, जिसमें प्रति यूनिट पंद्रह हजार से अठारह हजार रुपये तक का संभावित लाभ है। ओला इलेक्ट्रिक ने securities and exchange board of India SEBI के साथ अपना ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस दाखिल करके अपनी इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग आईपीओ की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। और ओला की स्थापना 2010 में हुई थी। इसके संस्थापक एंड सीईओ भावेश अग्रवाल जी हैं। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा इसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंटों को, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के नजरिए से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में डेनमार्क की महारानी मार्गरेट द्वितीय ने कब औपचारिक रूप से अपने पद त्याग की घोषणा की है? Recently when did Queen Margrethe second of Denmark formally announce her abdication? First option है 10 जनवरी 2024 को, सेकेंड ऑप्शन है 14 जनवरी 2024 को, थर्ड ऑप्शन है 26 जनवरी 2024 को या फोर्थ ऑप्शन है 5 फरवरी 2024 को। बताइएगा फ्रेंड्स, हाल ही में डेनमार्क की महारानी मार्गरेट द्वितीय ने कब औपचारिक रूप से अपने पद त्याग की घोषणा की है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, 14 जनवरी 2024 को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। डेनमार्क की महारानी मार्गरेट द्वितीय ने अपने पद त्याग की घोषणा की है। महारानी औपचारिक रूप से 14 जनवरी 2023 को पद छोड़ देंगी। दोस्तों यहाँ 14 जनवरी 2024 होगा, जो 1972 में महारानी बनने के बावन वर्ष पूर्व होंगे। उनके बेटे क्राउन प्रिंस फ्रेडरिक डेनमार्क के राजा के रूप में उनका उत्तराधिकारी होंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी स्वरोजगार स्टार्टअप योजना शुरू किया है? Which state government recently launch the Rajiv Gandhi self employment startup scheme? First option है हिमाचल प्रदेश में, सेकेंड ऑप्शन है सिक्किम में, थर्ड ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश में या फोर्थ ऑप्शन है उत्तराखंड में। बताइएगा फ्रेंड, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी स्वरोजगार स्टार्टअप योजना शुरू किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A, Himachal Pradesh राज्य सरकार ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। हिमाचल सरकार ने राजीव गांधी स्वरोजगार स्टार्टअप योजना शुरू की है। इस पहल का लक्ष्य 21 से 45 वर्ष की आयु के युवाओं के लिए सौर ऊर्जा परियोजनाएँ एसपीपी स्थापित करना तथा राज्य सरकार की उच्च स्वच्छ ऊर्जा पहल को बढ़ावा देना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में भारत विश्व की सबसे बड़ी रेडियो टेलीस्कोप परियोजना एस के ए ओ में शामिल हुआ है। ये कहाँ स्थापित किए जाएंगे? Recently India join the world largest radio telescope project S K A O, where will it be established? First option है दक्षिण अफ्रीका, सेकेंड ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, थर्ड ऑप्शन है उपयुक्त दोनों या फोर्थ ऑप्शन है अमेरिका। बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, दक्षिण अफ्रीका। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारत विश्व की सबसे बड़ी रेडियो टेलीस्कोप परियोजना में शामिल हुआ है। भारत सरकार ने स्क्वायर किलोमीटर एरे ऑब्जर्वेटरी में शामिल होने के लिए औपचारिक रूप से हस्ताक्षर किए हैं। ये 1250 करोड़ रुपए की अंतर्राष्ट्रीय मेगा विज्ञान परियोजना है। एस के ए ओ के उपकरण नहीं है, बल्कि दक्षिण अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में साइटों पर हजारों टेलीस्कोपिक एंटेना का एक विशाल संग्रह है। ये एक साथ जुड़कर एकल विशाल दूरबीन सरणी का निर्माण करेंगे। इसके सदस्य देश हैं ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, चीन, भारत, इटली, न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका, स्वीडन और नीदरलैंड और यूके आदि। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में power grid corporation of India का अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक किसे नियुक्त किया गया है? Who was recently appointed the chairman and managing director of Power Grid Corporation of India? First option है राजीव धर, सेकंड ऑप्शन है लखन विश्वजीत, थर्ड ऑप्शन है आर के त्यागी, फोर्थ ऑप्शन है प्रमोद अग्रवाल। बताइएगा फ्रेंड्स, हाल ही में power grid corporation of India का अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा option number C, R K Tyagi ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। आर के त्यागी ने पावर ग्रिड कॉरपोरेशन में सीएमडी का कार्यभार संभाला है। आर के त्यागी ने power grid corporation of India के अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक के रूप में कार्यभार संभाला। उन्होंने के श्रीकांत का स्थान लिया, जिन्होंने हाल ही में कार्यकाल पूरा किया है। और दोस्तों पीजीसीआईएल की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। इसका मुख्यालय गुरुग्राम में है। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों और इम्पोर्टेंट लगी हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।